है दीप कि 111 करोड़ की कैश में बिकवाली FIIs की तरफ से और FIIs की दो हज़ार अट्ठावन करोड़ की बिकवाली इंडेक्स फ्यूचर्स में, सॉरी stock फ्यूचर्स में, मतलब मतलब इक्कीस सौ बाईस सौ करोड़ के उन्होंने बेचे हैं stocks.
stock फ्यूचर्स हम्म।
सामने 970 करोड़ के खरीदे हैं इंडेक्स, यानी कि नेट नेट हज़ार बारह सौ करोड़ की बिकवाली डायरेक्शन तौर पर। बत्तीस सौ करोड़ की खरीदारी लोकल फंड्स की है कैश में। चार हज़ार पाँच सौ करोड़ की तीन बड़ी ब्लॉक डील थी कल, एक आईआरबी की थी, उससे बड़ी इंटरग्लोब की थी और तीसरी होनासा की थी,
हम्म। हम्म।
दो सौ बयालीस, दो सौ बयासी करोड़ की होनासा की थी और बत्तीस सौ तैंतीस सौ करोड़ की इंडिगो की थी और बाकी आईआरबी की थी।
हम्म।
इन डील्स में कुछ एडजस्टमेंट है FIIs के लिए खरीदारी बिकवाली के भी, लोकल फंड्स की खरीदारी बिकवाली के, इसलिए बहुत ज़्यादा उसकी डिटेल में घुस के फ़ायदा नहीं है। सिंपल आप ये समझिए कि आंकड़े खरीदारी की तरफ ही हैं।
हम्म।
साढ़े चार हज़ार करोड़ की ब्लॉक डील के बावजूद FIIs की बिकवाली का आंकड़ा सिर्फ 111 करोड़ का है और लोकल फंड्स की खरीदारी का है। तो नेट नेट आप खरीदारी ही समझिए FIIs और लोकल फंड्स दोनों की तरफ से, और ये आंकड़े ठीक है। पिछले तीन चार दिनों से FIIs ने बेचने से हाथ रोका है, कोई दबाकर जोर से बेच नहीं रहे, बराबर है।
हम्म। जी। जी।
और आपको लाइफ हाई पर टिकने और आगे बढ़ने के लिए इतना काफ़ी कि उनकी तरफ से बिकवाली ना आए, खरीदारी आ जाए तो बहुत बढ़िया, वेलकम, मोस्ट वेलकम, आइए, हम तो तैयार, देखो हम तो जो आके पैसा लगाने जाए सबका स्वागत है, हाँ ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, बस बेचो मत ज़्यादा, क्योंकि बेचोगे तो पछताओगे बाद में, फिर ऊपर से आके लोगे, अभी अभी बेचोगे फिर बजट के बाद लोगे,
हम्म। हम्म। सबका स्वागत है। हम्म। करेक्ट। <laughs> अच्छा हाँ।
है ना, वो तो होना ही है। तो इसलिए मेरे ख्याल से आंकड़े ठीक है, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है, अभी बेचेंगे बजट के बाद लेंगे, ये तो आपने बोल दिया, बट बजट होगा कब ये तो बताइए।
आ, हा, हा, बजट बजट होगा मंडे को।
<laughs> अभी तो सबसे बड़ा सवाल सबके मन में यही है, कब होगा? मंडे को?
हाँ
कौन सा वाले मंडे?
वो आप बताओ, मैंने अभी अभी एक रील डाली है, ट्वीट डाली कि बजट कब चाहिए आपको, बजट कब चाहिए?
हाँ हाँ
अ, तीन डेट चल रही है, पहली जुलाई, आठ जुलाई और बाईस जुलाई, तीनों ही दिन मंडे।
जी, हम्म, तीनों दिन मंडे, यस करेक्ट।
हाँ तो आई डाउट कि बाईस जुलाई तक रुकेगी सरकार, उससे तो पहले ही कर देंगे। पहली और आठ जुलाई में संभावनाएं ज़्यादा है।
हम्म
आपको कौन सी तारीख पसंद है बजट के लिए, आपकी फेवरेट?
हम्म,
न्यूमरोलॉजी के लिहाज से देख लीजिए या आपके कोई और कमिटमेंट है उस हिसाब से, तो जल्दी से मुझे आप अपने जवाब लिख के भेजिए।
उसके देख, हाँ
सोशल मीडिया के सारे प्लेटफॉर्म से हमने डाला है, बताइए आपको कौन सी पसंद है, कब आना चाहिए बजट आपके हिसाब से?
वैसे अच्छा है सर, मंडे, मंडे को हो जाए तो अच्छा है।
है मंडे तीनों डेट? नहीं मंडे को ही है, लेकिन which Monday, which Monday, which Monday, तो वो इंपॉर्टेंट है, मंडे कौन सा?
Which Monday we don't know.
हम्म, आएगा मंडे को, ये बात पक्की थी।
अच्छा, ये ये पक्की है,
तीनों डेट है जो चल रही है बाजार में, वो मंडे वाली चल रही है।
वो बात चल रही है।
कोई सात तारीख की भी बोल रहे हैं, लेकिन जो सात तारीख बोल रहे हैं तो उनको पता नहीं सात तारीख को संडे <laughs> सात को नहीं होगा।
हाँ, सात को तो नहीं हो।
तो एक आठ बाईस, इनमें से आपकी फेवरेट कौन सी है, जरा जल्दी से बताइए।
चलिए तो जाइए सोशल मीडिया हैंडल पर अनिल जी के और वीडियो देखिए और फिर बताइए कब आपको बजट चाहिए। बट हम भी इंतजार करेंगे। आज बाय the way वित्त मंत्री भी कमान संभालेंगी।
साढ़े नौ बजे I think वो पदभार संभालने वाली हैं तो उस पर भी हमारी नज़र रहेगी। लाइव कवरेज आपको Zee Business पर भी दिखेगी। आइए फिर आज की स्ट्रैटेजी भी समझते हैं सर। बताइए कुछ खास आज की स्ट्रैटेजी के लिए?
देखिए खास तो सबसे आप ही हैं दीप।
Thank you
<laughs> उसके अलावा स्ट्रेटजी मैं बता देता हूँ क्योंकि उतना ज़्यादा खास और स्ट्रेटजी में कुछ ज़्यादा है नहीं।
है नहीं कुछ आज।
लेकिन हाँ। देखिए इम्पोर्टेंट ये नहीं कि खास है या नहीं।
हम्म
अगर खास नहीं भी है तो आपको शो देखने में मज़ा तो आना चाहिए है ना?
हम्म। आएगा बिल्कुल आएगा सर। हम्म बिल्कुल।
इंटरेस्ट तो रहना चाहिए। अगर मैं आज तो दीप बड़ा बेकार सा माहौल है, कुछ भी नहीं है, ज़्यादा ट्रिगर्स नहीं है, खबरें कम है।
हम्म।
अब लोग ये कहाँ आ गया मैं एक्चुअली, है ना?
कहाँ आ गए? वो पुराने वाले उसमें।
हाँ मतलब ऐसा दूरदर्शन का ज़माना आ गया हो। नो डाउट अब तो दूरदर्शन भी बहुत बढ़िया है, ऐसा नहीं।
आकाशवाणी पे वो जाता था।
तो चलिए बहुत कुछ अच्छा है हमारे पास में, मैं आपको बता देता हूँ क्या है पहला।
जी जी सर बताएँ।
पहले तो आज ग्लोबल संकेत में मजबूत मान के चल रहा हूँ, कोई समस्या नहीं है। एस और नैस्डैक ने फिर से रिकॉर्ड हाई बनाया, तो अच्छा समझिए, खराब नहीं। Think positive, look positive.
Think positive ठीक है।
आज रात फेड की बैठक है जो देगी आपको बाजार के लिए अगला डायरेक्शन।
हम्म
क्लियर है?
ठीक है।
FIIs और लोकल फंड के आंकड़े मैं अच्छे मान के चल रहा हूँ, अच्छे हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं। मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में जो तेजी हो रही है परसों स्मॉल कैप, कल मिड कैप, एक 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 लीडरशिप लेकर जो तेजी कर रहा है, इससे ब्रॉडर मार्केट का रिटेल इन्वेस्टर्स का सेंटिमेंट है मजबूत।
हम्म
और कंसोलिडेशन में क्या है, सपोर्ट लेवल पे आपको करनी है खरीदारी। रोज आपको एक मौका दे रहा है बाजार सपोर्ट में खरीदने का, आज भी यही करना है। और ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग भी कर लें। अब एक बार जरूर ऐसा होगा, या तो नीचे टूटेगा या ऊपर निकल जाएगा, और तब आपको एक बार स्टॉप लॉस होगा।
जी।
लेकिन एक बार स्टॉप लॉस होने के पहले दस राउंड आपने तेजी मंदी कर ली तो फिर ठीक है, समस्या क्या है, करेक्ट।
तो फिर ठीक है बिल्कुल।
तो ये मौका आपको दे रहा है, तो दोनों तरफ से ट्रेड करिए। कैश मार्केट के stocks में मैं कल परसों लगातार अनाप शनाप तेजी बोल भी रहा था, हो भी रही थी।
हम्म
अब आज थोड़ा सा स्टैंड इतना सा बदला है कि Selective रहे।
हम्म
पहले की तरह हर एक कोई भी कैश मार्केट का ना ले लें, क्योंकि जब कोई भी एवरेज करने की बात थी तो हमने एवरेज करने के लिए भी बोला कि अब एवरेज कर लीजिए, लेकिन अब आपको यहाँ से Selective होकर कैश मार्केट के stocks लेने हैं। जो सस्ते शेयर हैं, अच्छे शेयर हैं, वो खरीदिए। जो भाग गए थोड़े पिछले पाँच सात दिनों में, उन पर थोड़ा सा रुक के लीजिए बस।
ओके वहाँ पे हाथ रोक लीजिए।
हाँ, अब वो मतलब easy money, low hanging fruits, सस्ते ज़्यादा करेक्शन वाले, अब वो कम बचे हैं, ऐसा नहीं नहीं है, लेकिन कम बचे, इसलिए कुछ भी नहीं ले लेना। क्लियर है?
सोच समझ के लेना है।
बस लेना है, लेकिन पहले का पहले के साथ अनाप शनाप जो मर्जी आए ले लो, बढ़ जाएगा, वो नहीं, Selective.
करेक्ट Selective ठीक है सर।
क्लियर है?
सेटअप।